Hello everyone, welcome back to Organised Learning channel. अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं directorate of education GNCT of Delhi की, की तरफ से आ, मिशन मैथमेटिक्स क्लास टेन के लिए इकतीस दिसंबर 2022 का क्वेश्चन ऑफ द डे। तो क्या क्वेश्चन हमें दिया गया है? How many terms are there in each of the following APs. अब हमें ये एपीज दी गई हैं, हमें ये बताना कि इनमें टोटल टर्म्स कितनी हैं। ठीक है, जैसे ये सेवन से लेके टू हंड्रेड फाइव तक हैं ये टर्म्स, लेकिन ये कितनी है ये हमें नहीं पता। ठीक है, तो इसको हम फाइंड आउट कैसे करेंगे ये हम देखते हैं। तो देखो फर्स्ट वाले पार्ट को हम करते हैं, इसमें हमें क्या टर्म्स दी गई है, seven comma thirteen comma nineteen comma dot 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 comma last वाली टर्म क्या दी गई है, टू ज़ीरो फाइव। तो अब इसमें से हमें फर्स्ट टर्म यानी कि ए है वो हमारे पास कितनी है, सेवन। तो डिफरेंस कितना हो जाएगा, A two minus A one, यानी कि थर्टीन माइनस सेवन कितना हो गया, सिक्स। अब मान लीजिए कि इसमें टोटल टर्म्स हमारे पास एन मान ली हमने, ठीक है, कि एन टर्म्स है हमारे पास टोटल। ठीक है, तो ए एन यानी कि जो लास्ट वाली टर्म है वो कितनी है हमारे पास, टू ज़ीरो फाइव। अगर मान लो इसमें बीस टर्म है तो यानी कि ए ट्वेंटी यानी कि बीसवीं टर्म है वो क्या है, टू ज़ीरो फाइव है। तो ऐसे ही हमें पता नहीं है तो एन मान लिया, तो ए एन कितनी हो जाएगी, टू ज़ीरो फाइव। अब हमारे पास क्या फॉर्मूला पड़ा है हमने कि ए एन जो है वो A plus N minus one into D के इक्वल होता है। ये हमने पिछली जो वीडियो थी उसमें भी डिस्कस किया था। तो ये फॉर्मूला है हमारे पास, ठीक है, ये सम ऑफ टर्म्स का हो सकता है हमारे पास, नंबर ऑफ टर्म्स के लिए हम इस फॉर्मूले को यूज़ कर सकते हैं। तो अब ए एन कितना है हमारे पास, टू ज़ीरो फाइव, ठीक है, इज इक्वल टू ए यानी कि फर्स्ट टर्म कितनी है, seven plus N minus one, N यानी कि ये जो एन टोटल नंबर है टर्म्स का ये हमें नहीं पता है, इंटू डिफरेंस यानी कि सिक्स। ठीक है, तो इसको जब हमने सॉल्व किया है तो हमारे पास जो एन की वैल्यू सॉल्व होकर आती है वो आती है थर्टी फोर। तो हम कह सकते हैं कि इस जो सीरीज़ है इसमें जो टोटल टर्म्स है हमारे पास वो थर्टी फोर टर्म्स हैं। सिंपली हमने वैल्यूज़ को पुट किया है और एन की वैल्यू को सॉल्व किया है क्रॉस मल्टीप्लाई करके और जो टर्म्स है उनको लेफ्ट में या राइट में शिफ्ट करके। ठीक है, ऐसे ही सेकंड पार्ट की अगर हम बात करते हैं तो ये है हमारा सेकंड पार्ट। ठीक है, सेकंड पार्ट में क्या सीरीज दी गई हमें, eighteen comma fifteen is to one by two comma thirteen dash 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 up to minus forty seven. अब यहाँ पे ए कितना है, एटीन है, डी क्या हो जाएगा, A two minus A one यानी कि fifteen is to one by two minus eighteen. इसको हम कैसे भी लिख सकते हैं, थर्टी वन अपॉन टू लिख सकते हैं ना, फिफ्टीन टू जा thirty plus one, thirty one upon two minus जब हमने इस पूरे का एलसीएम लेंगे यहाँ पे तो ये टू की मल्टीप्लाई एटीन से हो जाएगी तो थर्टी सिक्स बचेगा। ठीक है, तो अब thirty six minus thirty one कितना बच गया, माइनस फाइव अपॉन टू। अब फिर से हमने कंसिडर किया कि एन टर्म्स है इस एपी में, तो एन टर्म्स है तो यानी कि ए एन लास्ट वाली टर्म क्या है वो है माइनस फोर्टी सेवन।
अब हमें फिर से पता है कि फॉर्मूला क्या होता है हमारे पास नंबर ऑफ टर्म्स के लिए, A N is equal to A plus N minus one into D. अब सिंपली वैल्यूज पुट की, ए एन कितना है हमारे पास minus forty seven is equal to A कितना है eighteen plus N minus one into D कितना आया है हमारे पास माइनस फाइव बाई टू। तो इसको भी जब हमने सॉल्व किया तो हमारे पास एन की वैल्यू जो है वो कितनी आती है ट्वेंटी सेवन। तो इसलिए हम क्या कह सकते हैं कि इस सीरीज़ में कितनी टर्म्स है, ट्वेंटी सेवन टर्म्स हैं। तो इस तरीके से हम ये नंबर ऑफ टर्म्स के क्वेश्चंस जो अगर हमारे पास होंगे तो उनको हम सॉल्व कर सकते हैं। तो आशा है कि आपको ये वीडियो, ये क्वेश्चन समझ में आया होगा, आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। तो आप वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।